ये स्टूडेंट्स वेलकम. इससे पहले वाली वीडियो में हमने किया था कि अंग्रेजी भाषा को शिक्षा का माध्यम बनाया जाना चाहिए। उसके पक्ष में तर्क थे और विपक्ष में तर्क थे। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हिंदी भाषा को शिक्षा का माध्यम बनाया जाए और उससे पहले हम करेंगे इसके पक्ष में तर्क, फिर बाद में करेंगे इसके विपक्ष में। पहला इसमें है अध्यापकों और विद्यार्थियों के लिए सुविधाजनक। यदि किसी विद्यार्थी या अध्यापक को किसी कारणवश अन्य प्रदेश में जाकर रहना पड़े, जैसे कि हम किसी भी स्टेट में रह रहे हैं, इंडिया की कोई भी स्टेट है, तो हिंदी सभी जानते हैं। किसी टीचर को कहीं जाकर पढ़ाना पड़े तो वो भी हिंदी जानता है। इसलिए हिंदी माध्यम होने के कारण वो इंडिया के किसी भी कोने में जाके पढ़ सकता है, पढ़ा सकता है। आगे है व्यक्तित्व के विकास में सहायक। जब हिंदी को शिक्षा का माध्यम बनाया जाएगा तो ये विद्यार्थियों और अध्यापक दोनों की जो पर्सनैलिटी है, या उनका व्यक्तित्व है, उनके विकास में सहायता करेगा। स्वाभाविक रूप में दी गई आत्मव्यक्ति से मन निखरता है, क्योंकि जो हम भाषा रोज़ बोलते हैं उसे हम अंदर क्या आता है, कॉन्फिडेंस आता है, आत्मविश्वास आता है। आगे है सामाजिक समानता। कौन सी भाषा श्रेष्ठ है या कौन सी नहीं, इस विवाद का प्रश्न पैदा नहीं होगा यदि हिंदी की जो हिंदी भाषा है उसको सामाजिक समानता के स्तर के रूप में प्रयोग किया जाएगा। तो और भी उप बोलियाँ उपभाषाएं बोली जाती हैं। अगर हम हिंदी जो एक भाषा है, राष्ट्र की भाषा है, उसको हम बोल दें कि इसी भाषा में सभी को जो शिक्षा का माध्यम है वो बनाया जाना चाहिए, तो हम ऐसे नहीं कह सकेंगे कि कौन सी भाषा श्रेष्ठ है और कौन सी नहीं है। किसी भी व्यक्ति की जो हम ऐसे बोलें कि वो ऐसी भाषा बोल रहा है, उसकी भाषा अच्छी है, इसलिए उसकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी, उसका मान बढ़ेगा, ऐसा नहीं होगा। हिंदी माध्यम होने से कुछ क्षेत्रीय भाषाएँ मैथिली, भोजपुरी, राजस्थानी, बुंदेलखंडी अपने अस्तित्व की मांग होने पर भी उनकी जो निष्ठा है वो हिंदी से ही जुड़ी है, क्योंकि वो भी हिंदी के साथ ही जैसी ही हैं। आगे है राष्ट्र एकता में सहायक। हिंदी सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाली भाषा है, मीन्स पूरे भारत के कोने कोने में हिंदी भाषा का प्रयोग होता है। हिंदी राष्ट्रभाषा होने के नाते सभी भारतवासियों को एकात्मक तथा भावात्मक सूत्र में पिरोती है।
एक तो ये एकता और दूसरा उनकी भावनाओं को हम समझ सकते हैं एक भाषा में। इसलिए ये लोगों को एकात्मिक तथा भावात्मिक जो सूत्र है उसमें प्रोती है। इस बात के लिए सभी विद्वानों का मानना है कि निश्चित ही भाषा की उन्नति से राष्ट्र की एकता स्थापित हो सकती है। अगर एक भाषा बोली जाएगी एक राष्ट्र में तो वहाँ पे जो एकता है वो बनी रहेगी। अंग्रेजी से हम राष्ट्रीय एकता स्थापित नहीं कर सकते, क्योंकि भावात्मक अभिव्यक्ति अपनी भाषा में होती है। राष्ट्रीय भाषा, राष्ट्रीय भाव राष्ट्रभाषा से होते हैं तो हिंदी इसकी अधिकारिणी है। मीन्स हिंदी भाषा इसका अधिकार रखती है कि हम अपने आप को व्यक्त करना चाहते हैं तो हम अपनी भाषा जो हिंदी है उसमें हम बहुत अच्छे से अपने आप को व्यक्त कर सकते हैं। आगे है वैज्ञानिक भाषा। हिंदी भाषा में यह गुण है कि ये ध्वनि और लिपि के समय होने के कारण उससे बोलना तथा लिखना भी सरल है। हिंदी में प्रत्येक ध्वनि के लिए एक निश्चित संकेत है, इसमें जो लिखा जाता है वही पढ़ा जाता है। ये अक्षरात्मक है, मीन्स इसमें अक्षर हैं, अलग अलग हैं। हिंदी वैज्ञानिक विधि से सीखी जा सकती है। हिंदी का जो ध्वनि विज्ञान है, रूप विज्ञान है, वाक्य संरचना सभी बहुत ही सरल हैं। व्यवहारिक प्रयोग। आज तकनीकी माध्यम ने रेडियो, दूरदर्शन, फ़िल्में इत्यादि ने इसको व्यवहारिक बनाने में बहुत अधिक भूमिका निभाई है। देखो, हम रेडियो पे, दूरदर्शन पे फ़िल्में वगैरह सभी हिंदी में हमारे पास उपलब्ध हैं। अधिकांश चैनल, अधिकांश कार्यक्रम हिंदी में प्रसारित किए जाते हैं। सभी भारतवासी उन्हें सुनते व देखते हैं। अगर हम बात करें कि जो लोग पंजाब में रह रहे हैं वो हिंदी नहीं बोलते, हिंदी कम बोलते हैं, पर वो समझ तो लेते हैं, इसलिए हिंदी व्यवहारिक प्रयोग में भी लाते हैं, बोलते भी हैं। कुछ में कुछ जो शब्द हैं वो पंजाबी के मिक्स हो जाते हैं, बट वो हिंदी बोलते हैं, सुनते भी हैं और समझते भी हैं। और उनके लिए हिंदी को समझना बड़ा सरल बन चुका है, क्योंकि जो भाषा हम सुनते हैं उसको हम धीरे धीरे बोलना भी सीख जाते हैं। यहाँ तक कि मोबाइल फ़ोन पर संदेश भेजने के लिए हिंदी का प्रयोग होता है। जल्दी ही लिपि भी हिंदी होने लगेगी। इंटरनेट की भाषा के लिए हिंदी विकसित हो रही है। अगर हम किसी भी शब्द का जो अर्थ ढूंढना होता है तो वहाँ पे आता है हिंदी में खोजें। सफलतापूर्वक जो सौ वेबसाइट्स हैं वो तो चल रहे हैं, यहाँ पे हिंदी का जो मटेरियल है, सामग्री है, वो उपलब्ध होती है। इंटरनेट की दूसरे देशों में भी फ़िल्मों के माध्यम से हिंदी ने अपने पैर पसार लिए हैं, फिर भी हम हिंदी माध्यम के रूप को चुनने में आशंका करते हैं। आगे है साहित्यिक महत्व।
भारतीय दर्शन के अधिकतर अंश हिंदी भाषा में सुरक्षित हैं। मीन्स जो ज़्यादातर अंश हैं भारतीय दर्शन के, इंडियन फिलॉसफी के, वो ज़्यादातर हिंदी भाषा में सुरक्षित हैं। हिंदी का अपना समृद्ध साहित्य है। हिंदी में भी देखिए आप, कविताएँ, कहानियाँ, नॉवल, एकांकी सब कुछ लिखा हुआ मिलता है। प्रसिद्ध कवियों और लेखकों जैसे अमीर खुसरो, विद्यापति, जायसी, कबीर, तुलसी, मुंशी प्रेमचंद, सेनापति, मैथिली शरण गुप्त, महादेवी वर्मा, इन्होंने भी हिंदी साहित्य को अपना पूरा जो योगदान है दिया है। उनके भाव तथा विचार समूचे मानव समाज के लिए अनमोल संपदा है। यदि हिंदी के ऐसे अमूल्य साहित्य को जनता तक पहुंचाते हैं तो हिंदी का माध्यम के रूप में अप, हिंदी को माध्यम के रूप में अपनाना होगा कि शिक्षा जो हिंदी भाषा में ही देनी होगी, वरना ये व्यापक साहित्य तथा महान भाव तथा विचार आम जनता तक नहीं पहुँच पाएँगे। और वो जो पुस्तकें हैं जो हिंदी कवियों द्वारा लिखी गई हैं, हिंदी लेखकों द्वारा लिखी गई हैं, वो ऐसे ही पड़ी रह जाएँगी। सुगमता की दृष्टि से महत्व। केंद्र सरकार को एक ही भाषा में पाठ्यक्रम को बनाना होगा, जिससे वित्तीय बोझ नहीं होगा। जब एक भाषा में पाठ्य पुस्तकें बनानी है तो एक बार किताबें लिखी जाएँगी और साथ साथ पब्लिश होती रहेंगी। समस्त भारत के लिए पाठ्यक्रम और स्तर का भी एक समान होगा। फिर पाठ्यक्रम भी एक जैसा होगा और स्तर भी। शिक्षा में अनुसंधान, शोध कार्य आदि के लिए भी भिन्न भिन्न प्रांतों से सहयोग प्राप्त किया जा सकता है। मीन्स जो सभी राज्यों हैं वहाँ से भी जरा सहयोग है जो वो लिया जा सकता है। अहिंदी भाषी प्रदेशों के विद्यार्थियों को रोजगार के समान अवसर मिलेंगे। मीन्स जहाँ पे अहिंदी भाषी प्रदेश हैं वहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं, विद्यार्थी हैं, उनको भी जो रोजगार है वो मिलेगा। अब हम बात करेंगे कि हिंदी भाषा के विपक्ष में तर्क, कि हिंदी है जो वो शिक्षा का माध्यम क्यों नहीं होनी चाहिए। पहले है परिभाषिक शब्दावली की कमी। पहला आपेक्ष परिभाषिक शब्दावली को लेकर किया जाता है कि जो वर्ड्स कुछ ऐसे हैं जिनको डिफाइन नहीं किया जा सकता, परिभाषित नहीं किया जा सकता। इसमें हिंदी भाषा जो पिछड़ी हुई है, परंतु इस कार्य के लिए बहुत से साहित्यकार बड़े परिश्रम से इस कार्य को संपन्न करने में जुटे हुए हैं। मीन्स कुछ शब्द ऐसे हैं जिनकी जो हम जिसको बोलते हैं कि अर्थ उनके अच्छे से हमारे पास उपलब्ध नहीं होती। केंद्रीय सरकार ने प्रशासकों, न्यायवादियों, समाजशास्त्रियों, वैज्ञानिकों से परिभाषिक शब्दों की सूची प्रकाशित करवा ली है। केंद्रीय हिंदी निर्देशालय की सभी शाखाएँ इस दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठा रही हैं तथा प्रोत्साहित कर रही हैं। यह कार्य विकास की ओर अग्रसर है।
हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग ने भी इस काम में पूरी रुचि दिखाई है। तो महत जेड़े महाविद्यालय हैं स्तर के सभी परिभाषिक शब्द हिंदी में प्रयुक्त कर रहे हैं। संस्कृत भाषा इतनी समृद्ध है कि ये परिभाषिक शब्द संस्कृत भाषा से मूल रूप में लिए गए हैं अथवा धातुओं, उपसर्गों तथा प्रत्ययों से बना लिए गए हैं। मीन्स कि अब हम कुछ जो शब्द हैं उनकी जो हम बोलते हैं कि उसको अच्छे से डिफाइन किया गया, परिभाषित किया है, वो हमारे पास अवेलेबल है, बट फिर भी कुछ शब्द ऐसे हैं जिनको अच्छे से परिभाषित नहीं किया जा सकता। आगे है शिक्षक को, शिक्षक की कर्तव्य विमुखता। कई विद्वानों के अनुसार अध्यापक हिंदी से अनभिज्ञ हो रहे हैं, मीन्स कि उनको इनके बारे में, हिंदी भाषा के बारे में पूरी जो जानकारी है वो नहीं है। वे अपने कार्यों से उस भावना से नहीं कर रहे हैं जितना उन्हें निभाने की आवश्यकता है। यदि अध्यापक इच्छा रखकर प्रयत्न करे तो कालांतर में हिंदी को अधिक सम्मान मिलेगा, यह जन जन की भाषा बन सकती है। पाठ्य पुस्तक और शिक्षकों का अभाव, जहाँ हिंदी में पाठ्य पुस्तकों का अभाव है, मीन्स जो पाठ्य पुस्तकों की कमी पाई जा रही है, वहीं हिंदी के लिए प्रशिक्षित सुयोग्य शिक्षकों का मिलना भी कठिन कार्य है, नहीं मिल रहे हैं। जैसे कि कोई पंजाब का बच्चा, अगर हम बात करें, वो हिंदी को अच्छे से लिख पाएगा, पढ़ पाएगा, बोल पाएगा, तो उनकी जो हिंदी है उसमें पंजाबी जो टच है वो हमेशा ही रहेगा। हिंदी शिक्षकों की कमी के कारण हिंदी में पुस्तकों का लेखन कार्य अंग्रेजी भाषा की अपेक्षा कम है। इसके लिए भारत सरकार को आगे आने की आवश्यकता है। मीन्स जो भारत सरकार है वही हिंदी भाषा को ऊपर ले जाने के लिए जो कदम है उठा सकती है। संस्कृत गर्भित भाषा, कुछ आपत्तियाँ हैं कि हिंदी को संस्कृत गर्भित बनाकर इसे कठिन बना दिया गया है कि जो हिंदी संस्कृत के शब्द हैं उनको हिंदी में डाल दिया गया, इसलिए जो हिंदी है वो बहुत ही कठिन होती जा रही है। विशेषकर परिभाषित शब्दों को सहज ही कंठस्थ कर लेना मुश्किल कार्य है, जिसके परिणामस्वरूप सामान्य लोगों के लिए इसे सहज ही समझ लेना कठिन हो गया है। अगर हम जो शब्द कठिन है उनको हिंदी में डाल देंगे, किसी और भाषाओं के है, तो हिंदी को समझना, लिखना, पढ़ना बिल्कुल मुश्किल हो जाएगा। उदाहरण के रूप में बाईसाइकिल के लिए त्रिचक्र, रेल के लिए लोहपथ, गामनी इत्यादि शब्द मजाक का विषय भी बन जाते हैं। मीन्स कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनको हम बोलते हैं, अगर प्योर हिंदी में बोलते हैं अगर हम, तो वो कई बार लोगों को समझ में भी नहीं आएंगे। इस तरह से जो दैनिक प्रयोग में शब्द आते हैं उनको बदलना भी उचित नहीं लगता। डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thanks for watching.